Hello guys, YouTube channel artistic Prakash point पर आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है ट्रायम्फ ऑफ द लेबर, यानी मजदूरों की विजय। तो आर्टिस्ट इनके हैं d.p. roy chowdhury, यानी कि देवी प्रसाद राय चौधरी, मीडियम ब्रॉन्ज यानी कि कांस्य, पीरियड 1959 एडी। कर्टसी सौजन्य है इसका National Gallery of Modern Art New Delhi, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली। और इसके बाद subject matter, this is an open air large scale sculpture in bronze. यह खुली हवा में रखा हुआ बड़े पैमाने पर कांसे की मूर्ति है। It shows four man trying to move a rock. और यह मूर्ति चार मजदूरों को बड़े से चट्टान को हिलाते हिलाने की कोशिश करते हुए दिखाया गया है। It was installed at Marina Beach, Chennai on the eve of the Republic Day in 1959. उन्नीस सौ उनसठ में छब्बीस जनवरी गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर इसे मरीना बीच चेन्नई में स्थापित किया गया था। Description, it shows four man trying to move a rock. और यह मूर्ति चार व्यक्तियों को बड़ी सी चट्टान को हिलाने की कोशिश करते हुए दिखाया गया है। Rendering the importance and contribution of human labour in nation building, और जो कि यह समझाती है कि राष्ट्र निर्माण में मानव श्रम का क्या, मानव श्रम के योगदान का महत्व बताता है। गाइज, आप सोच रहे होंगे इसमें सब्जेक्ट मैटर में ये बताया गया है कि चेन्नई में इसे पूर्व संध्या पर स्थापित किया गया है, लेकिन जो ऊपर जो हमने इसकी डिटेल लिखी है, जो कर्टसी लिखा है, उसमें हमने इसे National Gallery of Modern Art New Delhi लिखा है। तो इसका कारण है कि जो National Gallery of Modern Art New Delhi में जो गार्डन में, बगीचे में, जो म्यूज़ियम के बगीचे में जो इस मूर्ति को रखा गया वो इसकी प्रतिछवि है, यानी कि इसकी रेप्लिका है। और point number two, unconquerable men are wrestling with nature doggedly, indeterminately and powerfully. कभी ना हारने वाले मनुष्य जो कि प्रकृति से लड़ रहे हैं अपने हठीलेपन, अनिश्चित रूप से और पूरी ताकत से। It is an image of labour, a well known romantic subject of the nineteen century. यह एक मजदूर की छवि है जो कि उन्नीसवीं शताब्दी का एक बहुत प्रसिद्ध रोमांटिक विषय है। In this sculpture, four laborers are engaged in the work of moving a huge block of stone with the help of wooden logs. और इस मूर्ति में चार मजदूर एक बहुत बड़े चट्टान के टुकड़े को लकड़ी के लट्ठों से हिलाने के काम में लगे हुए हैं। These four human figures are perfect anatomical studies of men engaged in difficult task of moving a rock. यह चारों मानव आकृति मनुष्य की उत्तम शरीर रचना का अध्ययन है, जो कि एक मुश्किल आ, आ, पत्थर को हिलाने के एक मुश्किल काम में लगे हुए हैं। They are engaged in their work with full force और वह अपने काम में पूरी ताकत से जुटे हुए हैं। These labourers are wearing only loin cloth and two of them have covered their heads with a piece of cloth. और आ, इन मजदूरों ने सिर्फ लंगोट पहना हुआ है। लंगोट लंगोट अंडरवेयर की जगह पहना जाता है। And two of them have covered their heads और दो उनमें से दो ने अपना सिर कपड़े से ढका हुआ है। Point number seven, one labourer is bent forward and applying force with his hands. और एक मजदूर आगे की तरफ झुका हुआ है और अपने दोनों हाथ से बल लगा रहा है। While the remaining three are using the wooden logs to move the rock. और जबकि तीन अन्य लकड़ी के लट्ठों से चट्टान को हिला रहे हैं। Point number eight, with their body action and strained body muscles one can feel their strength and effort. शारीरिक क्रिया और तनी हुई मांसपेशियों से कोई भी महसूस कर सकता है कि वह अपनी ताकत और प्रयास में लगे हुए हैं। This sculpture depicts an inspiring example of team work of labourers. यह एक प्रेरणादायक उदाहरण को दर्शाता है जो कि सम्मिलित काम में मजदूरों को अपने अति उत्साही काम में तल्लीन दिखाई पड़ते हैं, उनको दर्शाता है। Point number ten, D P Roy Chowdhury love to dwell on the strong musculature of his workers. और d.p. roy chowdhury अपने जो उनके वर्कर हैं, उनके जो कार्यकर्ता हैं, उनकी मजबूत मांसलता पर ध्यान लगाते हैं और जो कि उन इस मूर्ति में हड्डी, नसें और मांस में से प्रकट होती है। Human figures are installed in a way that creates a curiosity in us as viewers. और जो मानव आकृति है इस तरह से स्थापित की गई है कि वह हमारे अंदर दर्शक के रूप में जिज्ञासा पैदा करती है। It attracts the viewers to see it from all sides. और यह दर्शकों में एक आकर्षण पैदा करती है कि वह इसे चारों तरफ से देखे। The image of group labour is placed on a high pedestal. और यह छवि मजदूरों की छवि एक ऊंचे आसन पर रखी गई है। Thereby replacing the notion of portraits of kings और ब्रिटिश डिग्निटरीज। इस प्रकार राजाओं या ब्रिटिश व्यक्तियों के चित्रों की धारणा को रिप्लेस करता है। धन्यवाद दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो आपसे मिस ना हो। बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि इसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।